नमस्कार दोस्तों, जैसा कि पिछले क्लास में हम बताए थे भारत इज़ माय होम पर summary 2023 लोगों का एक फरवरी से जो exam है 2023 में बिहार बोर्ड 12th क्लास का जो इंग्लिश में 100 marks का जो होता है इंग्लिश, तो पिछले क्लास में हम लोग भारत इज़ माय होम का summary, तो हम लोग आपके लिए vvi जो summary है साल पूछने के ज़्यादा चांसेज है का चला रहे हैं। तब हर रोज़ कोई ना कोई एक नया summary डाल रहे हैं, ठीक है। ज़्यादा नहीं डालेंगे, मतलब जितना जो इम्पोर्टेंट होगा वही सिर्फ डालेंगे, ठीक है। अभी हम लोग प्रोज का चल रहा है, जो कहानी का जो समरीज होता है उसके बारे में चल रहा है। चार या पाँच guess किए हुए हैं, चार पाँच कुछ टकरा ही जाएगा आपको, आप देख सकते हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे a pinch of snuff का summary, ठीक है। A pinch of snuff क्या होता है जान लीजिए। A pinch of snuff मतलब एक चुटकी, लोग कह सकते हैं कि a pinch of snuff का मतलब होता है एक खैनी, एक चुटकी खैनी। बिहार के लोग तो जानते ही होंगे क्या होता है, ठीक है। तो a pinch of snuff, a pinch of snuff has been written by Manohar Malgaonkar, ठीक है। A pinch of snuff जो है वो मतलब एक चुटकी आ, मतलब जो लिखा गया हुआ है वो Manohar Malgaonkar द्वारा लिखा गया हुआ है, ठीक है। Manohar Malgaonkar द्वारा लिखा गया हुआ है। He is well known novelist, well known novelist and short story writer, ठीक है। वे एक जाने माने उपन्यासकार तथा कहानीकार है। नोवलिस्ट मतलब उपन्यासकार तथा शॉर्ट स्टोरी राइटर मतलब कहानीकार है। यह कहानी, चलिए, this story is, he was a great writer, और यह कहानी, हाँ ठीक है, वो काफ़ी अच्छे राइटर थे, बहुत महान राइटर थे। This is a story is full of wit and adventure. यह कहानी बुद्धि और जोखिम से भरा, बुद्धि और जोखिम से भरा हुआ है। तो ये कहानी जो अभी हम लोग पढ़ेंगे a pinch of snuff, वो बुद्धि, बुद्धिमानी का, इसमें आप कह सकते हैं कि इसमें बुद्धिमानी का प्रयोग किया मतलब और जोखिम भरा ये स्टोरी है। अब इन दिस स्टोरी, इस स्टोरी में अब कहानी में क्या है, सबसे पहले जब भी आप कोई भी summary लिखिए तो पहले तो आप लिख दीजिए कि वह summary मतलब वह राइ, राइटर मतलब कौन थे, उस कहानी के राइटर कौन है, उस चैप्टर के राइटर कौन है, वो पक्का लिखिए। तो बाद लिखिएगा राइटर के बारे में कुछ लिख दीजिएगा, फिर उसके बाद आगे इस स्टोरी को बढ़ाएंगे हम। भारत इज माय होम के बारे में जो डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा इस किया गया था वो हम पिछले वीडियो में बता दिए हैं, अब देख लीजिए। इन दिस स्टोरी, इस कहानी में the author shows the wit of Nanu Kaka, ठीक है, नानू काका के बुद्धि को दिखाया गया। लेखक, लेखक जो है मनोहर Manohar Malgaonkar जो जी है वो क्या किए हैं? The wit of Nanu Kaka मतलब वो नानू काका के बुद्धि को दिखाया है। अब नानू काका कौन थे वो आगे हम लोग पढ़ेंगे तो पता चलेगा। चलिए आइए। तो one day Nanu Kaka comes to the author's house to meet a welfare minister in Delhi for two or three day. मतलब एक दिन नानू काका जो है लेखक के लेखक के घर पे मिलने आए, ठीक है, मतलब लेखक घर मतलब जो Manohar Malgaonkar जी हैं उनके घर पे वो मिलने आए और दिल्ली में दिल्ली में मिलने आए जो दो तीन दिन के लिए के लिए लोक कल्याण मंत्री से मिलने आते हैं। वो उनका दो तीन दिन के लिए वो दिल्ली आए थे, मतलब क्यों? क्योंकि उनको एक वेलफेयर मिनिस्टर से उनको मिलना था इसलिए। तो अब नानू काका कौन है ये भी जान लीजिए। Nanu Kaka Nanu Kaka is maternal uncle of Manohar Malgaonkar. Manohar Manohar Malgaonkar ji का जी के मामा जी थे नानू काका, ठीक है। Manohar Malgaonkar के ना, मामा थे। मैटरनल अंकल का मतलब होता है मामा, ठीक है। He is a very wise and intelligent person. वो जो नानू काका जी थे वो एक बुद्धिमान और तेज व्यक्ति थे। He often takes a pinch of snuff. वह अक्सर, ही ऑफ्टन टेक्स, वह अक्सर क्या थे, क्या करते थे, एक चुटकी खैनी लेते हैं। वो हमेशा खैनी खाते थे तो इसलिए चुटकी खैनी लेते थे, ठीक है। फिर उसके बाद Nanu Kaka and the author start trying to meet the welfare minister. अब क्या है, नानू काका जी और ऑथर जो है, ऑथर जो है मतलब लेखक जो है Manohar Malgaonkar जी जो है, वो लोग ट्राई करते हैं वेलफेयर मिनिस्टर से मिलने के लिए, कोशिश करते हैं, को, कोशिश करने लगते हैं, लेकिन बट दे कुडंट मीट, लेकिन वो मिल नहीं पाते हैं, लेकिन वो लोग मिल नहीं पाते हैं। One day they accidentally meet Sohan Lal Ratiram who is the son of Ratiram. अब देखिए, एक दिन वे अचानक सोहन लाल रतिराम जो रतिराम का बेटा है से मिलते हैं, ठीक है। ये सोहन लाल रतिराम, उस पूरा नाम था सोहन लाल रतिराम, जो कि रतिराम जी के बेटे थे, ठीक है। तो रतिराम जी के बेटे थे, उनसे अचानक मुलाकात हो गई इनको, नानू काका को और Manohar Malgaonkar जी को, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं क्या है। फिर हाँ हाँ तो उसके बाद देखिए यहाँ पे, फिर उसके बाद करेंगे they take a splendid car by, वो they take splendid car by trapping a dhobi and the manager of auto dealers.
वो लोग वो लोग क्या है, सीका ऑटो डीलर्स के मैनेजर तथा धोबी को फंसाकर वहाँ से एक शानदार कार ले ले लेते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, स्प्लेंडेड कार मतलब बहुत ही शानदार कार ले लेते हैं। वो धोबी और वहाँ के मैनेजर को क्या करता है, फंसा कर, मतलब थोड़ा मस्का उसका लगा के वो कुछ अथी मतलब कार ले लेते हैं, ठीक है। मतलब वहाँ से एकदम चमकती कार, एकदम सुंदर बढ़िया कार वो वहाँ से ले लेते हैं। कौन? ये रतिराम जी और मनोहर माल Manohar Malgaonkar जी और नानू काका, ये तीनों मिलकर, ठीक है। अब Nanu Kaka sings a thousand rupee cheque but give only but give only two rupee note to dhobi. हाँ, नानू काका एक हज़ार रुपये का चेक हस्ताक्षर करते हैं, ठीक है, एक एक हज़ार का चेक हस्ताक्षर कर लेते हैं, पर धोबी को सिर्फ दो रुपया देते हैं, सही, लेकिन धोबी को दो रुपया देते हैं। रतिराम, अब उसके बाद आगे चलते हैं, क्या लिखा हुआ है, to dhobi in visitors book he write he writes himself as a hereditary astrologer to the Maharaja of Ninor named Sutkata, ठीक है, सुतकटा। चलिए अब इसको देखते हैं। हाँ, वो वे स्वयं को सुतकाता नामक नैनोर के महाराजा के पैतृक पंडित बताते हैं। हाँ, वो क्या है, अपने आप को जो बताते हैं कि आ, एक एस्ट्रोलॉजर मतलब पंडित बताते हैं अपने आप को, कि कहते हैं रतिराम की मदद से वो लोग कल्याण मंत्री के ऑफिस के आगंतुक पुस्तिका में, ठीक है, आगंतुक पुस्तिका में वे स्वयं को सूतकाता नामक नैनोर के महाराजा के पैतृक पंडित बताते हैं। कौन? Manohar Malgaonkar जी, ठीक है। चलिए अब उसके बाद है, आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ। एट लास्ट अन, मतलब अंततः, एट लास्ट अंततः, अंत में क्या हुआ, the welfare minister himself comes to Nanu Kaka to meet him, ठीक है। और अंततः कल्याण मंत्री स्वयं नानू काका के पास उनसे मिलने जाते हैं। जब इतना कांड हो जाता है तो कहते हैं कि कौन आदमी सब है जो ऐसे कर रहा है, तो मिनिस्टर जो है वो खुद से ही जाके नानू काका से मिलने लगते हैं, ठीक है, मिलने लगते हैं। लेकिन अब अभी तक the author couldn't understand why Nanu Kaka wanted to meet the minister. लेकिन जो लेखक है Manohar Malgaonkar जी जो है वो समझ नहीं पाते हैं कि क्यों नानू काका उस मंत्री से मिलना चाहते थे। पूरा स्टोरी समाप्त हो गया, लेकिन फिर भी Manohar Malgaonkar जी नहीं समझ पाए कि नानू काका जी क्यों मिलना चाहते थे आ, मतलब मंत्री से। तो यही है, मतलब स्टोरी यही था। तो स्टोरी को शॉर्ट करके ही हम लोग summary लिखते हैं, तो हम लोग को summary लिखना है, लिखना है, ठीक है, और याद करके जाना है। ये सब काफ़ी हम इम्पोर्टेंट सीरीज लेकर आ रहे हैं आप लोग के लिए, तो जरूर देखिएगा, पढ़िएगा, सब ठीक रहेगा। Thank you.